यस, तो आपका जो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो क्या है, टर्शरी स्ट्रक्चर। तो ध्यान से सुनना है इस स्ट्रक्चर को। सो, इसमें जो बोला गया है कि पॉलीपेप्टाइड चेन, यहाँ पे लिखा है ना, polypeptide chain folded to form a three dimensional globular structure. कह रहे कि पॉलीपेप्टाइड चेन फोल्ड होकर थ्री डायमेंशनल ग्लोबुलर स्ट्रक्चर को बनाता है। और इसको बनाने के लिए कौन-कौन से बॉन्ड्स जो हैं वो बनते हैं। पहला, सबसे पहले ionic bond, hydrogen bond, hydrophobic bonds, disulphide bonds. Figure twenty, इसमें आप देखिए ट्वेंटी नंबर पे फिगर जो है इसको समझिएगा यहाँ पे, ठीक है। आपने थ्री पॉलीपेप्टाइड चेन्स जो हैं इसमें जो है थ्री पॉलीपेप्टाइड चेन्स जो हैं वो एक दूसरे के नज़दीक आती हैं, ठीक है। स्पेशली फंक्शनल होता है। मान लीजिए कि ये पॉलीपेप्टाइड चेन है, ठीक है। अब इसमें आपने बॉन्ड्स का याद रखना है कि कौन-कौन से बॉन्ड्स बनते हैं, ठीक है। Bonds required for the tertiary structure. सबसे पहले देखिए कि आप यहाँ पे डाइसल्फाइड बॉन्ड दिख रहा है आपको, ठीक है। सो डाइसल्फाइड बॉन्ड ये वाला बॉन्ड है। जब सल्फर सल्फर के बीच में, दो सल्फर के बीच में बॉन्ड बनते हैं तो उसको क्या कहते हैं हम, डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो टर्शरी स्ट्रक्चर जो है उसमें आपने बॉन्ड्स के बारे में बताना है कि कौन-कौन से बॉन्ड्स बन रहे हैं उसमें। तो यहाँ पे दो सल्फर के बीच में बॉन्ड बने, ठीक है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, डाइसल्फाइड बॉन्ड। क्या बोलेंगे, डाइसल्फाइड बॉन्ड। बी स्ट्रक्चर जो है उसमें बताया गया है कि जैसे ये पॉलीपेप्टाइड है, इसमें इसके साथ टायरोसिन लगा हुआ है, एक तरफ जो है हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, दूसरी तरफ कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, तो दोनों के बीच में कौन सी बॉन्डिंग है, हाइड्रोजन बॉन्ड्स बने हुए हैं, ठीक है। क्या बना है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना हुआ है। Then सी, सी नंबर पे जो है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन है, यानी कि यहाँ पे एक अमाइनो ग्रुप है, दूसरा कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, दोनों के बीच में जो है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन है। यही इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन आपको अमाइनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप में देखने को मिल रही है, ठीक है। अब उसके बाद जो है फोर्थ नंबर पे आप देखिए, फोर्थ नंबर पे है जो हाइड्रोफोबिक इंट्रैक्शन है, यानी कि ये दोनों साइड चेन्स के बीच में जो है वो इंट्रैक्शन है, नॉन पोलर साइड चेन्स हैं ये, जिनके बीच में इंट्रैक्शन हो रही है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, हाइड्रोफोबिक इंट्रैक्शन। तो इस तरह से शो कर सकते हैं आप टर्शरी स्ट्रक्चर को। इसके बाद जो है वो क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है, ये देख सकते हैं आप, इसमें क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल का, ठीक है। एक हीम मॉलिक्यूल है, दूसरा प्रोटीन मॉलिक्यूल है, तो ये बन रहा है आपका। हीमोग्लोबिन जो है वो एक टेट्रामेरिक प्रोटीन है। क्यों बोलते हैं इसको टेट्रामेरिक? क्योंकि इसमें टू अल्फा चेन्स होती हैं और टू जो हैं वो बीटा चेन्स होती हैं। टू कौन सी होती हैं? Beta chain, two alpha two beta chains होती हैं। जो अल्फा चेन होती हैं वो 141 अमाइनो एसिड से मिलके बनती हैं और टू बीटा चेन्स जो हैं वो 146 अमाइनो एसिड से मिलके बनती हैं, ठीक है। स्पेशली ये फंक्शनल होते हैं, ग्लोबिन ऑफ अ हीमोग्लोबिन बोला जाता है इसको, क्वेटरनरी प्रोटीन्स।
ठीक है, हमने अभी अभी आपको बताया कि इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो फोर हीम प्रोस्थेटिक ग्रुप्स होते हैं। ठीक, इसमें जो है वो दो अल्फ़ा चेन्स होती हैं, दो बीटा चेन्स होती हैं, जिनको हम रिप्रेजेंट करते हैं as a alpha alpha one, beta one, alpha two, beta two. हर एक अल्फ़ा चेन में जो है वो वन फोर्टी वन, आपने लिखना है कि इसमें जो है one forty one amino acids होते हैं, किसमें, अल्फ़ा में। और बीटा में जो है one forty six amino acids होते हैं। बीटा में कितने होते हैं, one forty six amino acids होते हैं। तो इसलिए इसको बोला जाता है क्या, टेट्राहेड्रल क्वेटरनरी स्ट्रक्चर। क्यों बोला जाता है टेट्रा? क्योंकि इसमें टू अल्फ़ा टू बीटा होते हैं, इसलिए इसको क्या बोल, बोलते हैं हम, tetrahedral quaternary structure, right. So on the basis of the shape, shape के बेसिस पे अब हम प्रोटीन्स के स्ट्रक्चर टाइप्स को पढ़ लेते हैं। On the basis of the shape the proteins are divided into two categories. First is the globular, दूसरी fibrous protein. On the basis of chemical, chemicals के बेसिस पे देखें तो प्रोटीन्स को थ्री टाइप, थ्री कैटेगरी में हम बांट देते हैं। कुछ जो है सिंपल प्रोटीन्स होते हैं जिनको हॉलो प्रोटीन्स कहते हैं। सिंपल प्रोटीन्स में जो है वो जैसे हमारे पास बहुत सारे एल्ब्यूमिन्स आ जाते हैं, ग्लोबुलिन्स आ जाते हैं, ठीक है। ये प्रोटीन्स जो हैं वो एक ही तरह के अमाइनो एसिड से मिलके बनती हैं। Then उसके बाद जो है वो हमारे पास कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स आ जाते हैं जिनको हम हेटीरो, हेटीरो प्रोटीन्स भी बोलते हैं, ठीक है। सो कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स में जो है वो हमारे पास जो प्रोटीन और नॉन प्रोटीन पार्ट होता है जो मिलके न्यूक्लियो प्रोटीन को बनाता है, ठीक है। तो इसमें प्रोटीन जो है वो associate, protein is associated with the non proteinaceous compound called the prosthetic group. जब प्रोटीन और नॉन प्रोटीन पार्ट आपस में मिल जाते हैं तो न्यूक्लियो प्रोटीन बन जाते हैं, तो वो क्या बन जाते हैं, प्रोस्थेटिक ग्रुप, जो कि असेंशियल होते हैं प्रोटीन्स की बायोलॉजिकल फंक्शनिंग के लिए। तो प्रोस्थेटिक ग्रुप के बेसिस पे कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स को हम अगेन जो है बहुत सारी कैटेगरीज में जो है वो कैटेगराइज कर देते हैं। जैसे उसमें से कुछ जो है वो ड्राइव्ड प्रोटीन्स हो जाती हैं। ड्राइव्ड प्रोटीन्स का मतलब कि उनके प्रोडक्ट्स के बेसिस पे देखते हैं हम कि वो प्रोटीन किससे बनी है, ठीक है। कुछ जो है वो स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होती हैं जैसे कि कोलेजन और इलास्टिन, इसमें कोलेजन और इलास्टिन कुछ स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होती हैं, कोलेजन और इलास्टिन, ठीक है। तो कुछ जो है वो स्टोरेज प्रोटीन्स होती हैं जैसे जैसे कि एल्ब्यूमिन, कुछ एंजाइम्स की तरह प्रोटीन्स एक्ट करती हैं। तो most of the enzymes are also proteins. बहुत सारे एंजाइम्स जो हैं वो कैसे एक्ट करते हैं, एज अ प्रोटीन एक्ट करते हैं। Then उसके बाद then hormones हैं कि क्या बहुत सारे हार्मोन्स जो हैं वो प्योरली प्रोटीन्स होती हैं, जैसे इंसुलिन एक प्रोटीन की तरह है जो कि एक्ट करता है एज ए हार्मोन। Then उसके बाद अमाइनो हैं, इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। Then then उसके बाद क्लॉटिंग प्रोटीन्स होते हैं जो कि जैसे कि फिब्रिनोजन, फिब्रिन, प्रोथ्रोम्बिन बनाते हैं। ये कुछ कैरियर प्रोटीन्स होते हैं, कैरियर प्रोटीन्स जो हेल्प करते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ सब्सटेंसेस में। कुछ कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन्स होते हैं जैसे कि हमारे, हम इसका लेसन भी पढ़ेंगे एक्टिन और मायोसिन का, ठीक है, लोकोमोशन में ये काम करते हैं। Then उसके बाद कॉन्जुगेटेड प्रोटीन्स होते हैं जो कि जैसे कि हीमोग्लोबिन है, हेल्प करता है ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं मिलके, ये सारा कुछ जो है वो प्रोटीन्स का बनता है, ठीक है। सो प्रोटीन्स बहुत नेसेसरी होते हैं आपकी बॉडी के लिए। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे लिपिड्स का। यहाँ तक जो था वो प्रोटीन्स के बारे में था, तो प्रोटीन्स के हमने डिफरेंट स्ट्रक्चर्स को किया। I think ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सबको जो है वो लर्न करना चाहिए अच्छे से, ठीक है। Thank you. उसके बाद हम जो है वो लिपिड्स पढ़ेंगे।